सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी का निशान है इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें।
हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूँ दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स रेडमी और माइक्रोमैक्स की तरफ से। माइक्रोमैक्स का Note 1 ये आपको मिल जाएगा ग्यारह हज़ार में। दूसरी तरफ है रेडमी का 9 Power जो लेटेस्ट लॉन्च हो गया रेडमी की तरफ से इसी कीमत में ग्यारह हज़ार का। तो दोनों का रेट सेम है। इस वीडियो में मैं इन दोनों में कंपैरिजन करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए। तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत करिएगा। चलिए देखते हैं माइक्रोमैक्स के साथ क्या-क्या दिया गया है। तो जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले मिलता है मोबाइल एक रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे। कार्ड में लगा हुआ मिल जाता है एक सिम इजेक्टर टूल। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। कवर इसके साथ आपको नहीं मिलता। एक मिल जाती है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी दोनों इसकी बढ़िया हैं। और दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, तो ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। माइक्रोमैक्स के Note 1 के अंदर आपको टाइप सी केबल का सपोर्ट मिल जाता है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर, जिसकी बिल्ड क्वालिटी नॉर्मल है। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल के अंदर आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी दिया गया है और एक 18 वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। तो चार्जर आपको फास्ट दिया गया है माइक्रोमैक्स के साथ, ये चीज़ काफ़ी अच्छी है। अब ये सारा सामान आपको मिलता है Note 1 के साथ ग्यारह हज़ार में। रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है, चार्जर भी फास्ट है। बाकी अगर कवर भी होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। चलिए देखते हैं अगर आप इतने ही पैसे रेडमी के 9 Power पे खर्च करते हैं तो ग्यारह हज़ार में उसके साथ क्या क्या दिया गया है। तो दोस्तों जैसे ही आप अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले इसमें आपको रखा हुआ मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें पीछे की तरफ लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल कुछ इस तरीके से। अंदर की तरफ दिए गए हैं कुछ यूज़र मैनुअल। बाकी दोस्तों पहला फ़र्क ये है इसके साथ आपको कवर मिल जाता है। कवर की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। मोबाइल मिलता है रैपर के अंदर। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल। लेंथ और क्वालिटी इसकी दोनों और ज़्यादा अच्छी हैं माइक्रोमैक्स की केबल से, और ये भी एक टाइप सी केबल है। तो दोस्तों टाइप सी केबल दोनों के साथ दी गई है, ये दोनों में खूबी है। बाकी क्वालिटी वाइज थोड़ी सी ये डेटा केबल ज़्यादा बेटर है। आखिर में आपको रखा हुआ मिलता है ये वाइट कलर में चार्जर। अब दोस्तों इस मोबाइल के अंदर भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और एक साढ़े बाईस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही मिल जाता है। हालांकि ये मोबाइल फास्ट चार्जिंग सपोर्ट करता है अट्ठारह वाट की। चार्जर दिया गया है साढ़े बाईस वाट का। तो देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स के साथ आपको बॉक्स के कंटेंट्स एक जैसे ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल है और चार्जर अट्ठारह वाट के दिए गए हैं। बाकी दोस्तों एक चीज़ का बड़ा फ़र्क है, डेटा केबल और चार्जर की बिल्ड क्वालिटी जो है वो Redmi 9 Power की ज़्यादा बेटर है। बात करें दोस्तों डिज़ाइन के बारे में तो डिज़ाइन आपको वैसे तो मिलता है दोनों के अंदर प्लास्टिक के टाइप का ही, लेकिन आपको काफ़ी ज़्यादा शाइनी डिज़ाइन दिया गया है Note 1 के अंदर। आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पे बहुत अच्छी लग रही है। इसके अंदर आपको बैक पैनल पे एक्स टाइप में पैटर्न मिलता है जो काफ़ी बढ़िया लगता है। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के 9 Power के अंदर आपको हार्ड प्लास्टिक के टाइप का डिज़ाइन दिया गया है, तो ये इतना ज़्यादा शाइनी तो नहीं है, लेकिन इस पर स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं माइक्रोमैक्स के कंपैरिजन में। माइक्रोमैक्स के बैक पैनल पर स्क्रैचेस ज़्यादा आ जाते हैं, लेकिन ये ज़्यादा शाइनी है।
9 Power में स्क्रैचेस बहुत कम आते हैं, लेकिन शाइनी डिज़ाइन इतना नहीं मिलता इसके अंदर आपको। क्वालिटी काफ़ी अच्छी है इसकी। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो माइक्रोमैक्स के Note 1 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 5 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 16 मेगापिक्सल का, फिंगरप्रिंट स्कैनर इसमें आपको बैक पैनल पे दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Redmi के 9 Power में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं दो दो मेगापिक्सल के। फ्रंट कैमरा है इसका 8 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस रेट के हिसाब से दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है, लेकिन एक्चुअल में इन दोनों मोबाइल्स में आपको और ज़्यादा बेटर कैमरा मिल जाता है Redmi के 9 Power के अंदर। कैमरे को लेकर ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन, आपको इन दोनों में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों डिज़ाइन में दोनों मोबाइल्स अपनी जगह काफ़ी बढ़िया हैं, एक क्वालिटी में अच्छा है, दूसरा लुक वाइज ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Redmi के 9 Power के अंदर आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है साढ़े छः इंच का। इसके अंदर आपको 6.5 इंच की डिस्प्ले मिल जाती है। माइक्रोमैक्स के Note 1 के अंदर आपको डिस्प्ले दी गई है 6.67 इंचेस की, साढ़े छः इंच से थोड़ी सी और ज़्यादा। तो डिस्प्ले साइज़ में हल्का सा और ज़्यादा अच्छा है माइक्रोमैक्स का Note 1। और दोस्तों अच्छी खूबी ये है दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको I P S full H D plus display दी गई है, ये दोनों में खूबी है। यूजर इंटरफेस के बारे में बात करें तो दोस्तों Redmi के अंदर आप ऐसे राइट साइड पे स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। वहीं दूसरी तरफ माइक्रोमैक्स के अंदर आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा अच्छा यूजर इंटरफेस मिलता है माइक्रोमैक्स के अंदर। अंदर से चलाने में ये मोबाइल ज़्यादा बढ़िया लगता है। इसके अंदर आपको काफ़ी क्लीन यूआई दिया गया है, स्टॉक एंड्रॉइड एक्सपीरियंस मिल जाता है। तो ये मोबाइल आपको यूज़ करने में काफ़ी स्मूथ मिलता है। इसी के साथ इसके अंदर आपको एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस नहीं दी गई। यूज़र इंटरफेस को लेकर माइक्रोमैक्स का Note 1 ही ज़्यादा अच्छा है। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड के अपडेट्स भी ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। दोनों के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। दोस्तों डिज़ाइन के अंदर आपको माइक्रोमैक्स ज़्यादा बढ़िया दिया गया है। इसके डिस्प्ले के अंदर आपको पंच होल कैमरा दिया गया है, डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा है बीच में। वहीं दूसरी तरफ Redmi के 9 Power के अंदर आपको नॉच वाला डिज़ाइन दिया गया है जो काफ़ी कॉमन हो गया। तो दोस्तों डिस्प्ले के डिज़ाइन को लेकर माइक्रोमैक्स ज़्यादा बढ़िया है। बाकी अगर आप कलर्स देखेंगे, ब्राइटनेस देखेंगे तो वो दोनों के अंदर ही आपको काफ़ी बढ़िया दी गई है। डिस्प्ले की क्वालिटी के अंदर दोनों अच्छे हैं, बस थोड़ा सा माइक्रोमैक्स और ज़्यादा बेटर इसलिए है क्योंकि साइज़ थोड़ा सा ज़्यादा अच्छा है और डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा बढ़िया दिया गया है इसके अंदर। लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को तो सिम की ट्रे मिल जाती है इस तरफ। अच्छी खूबी यह है दोनों के अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। साइडों से बिल्ड क्वालिटी Redmi के 9 Power की ज़्यादा बढ़िया है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में चार्जिंग पोर्ट, स्पीकर, माइक दिया गया है। माइक्रोमैक्स में हेडफोन जैक नीचे की तरफ मिलता है, रेडमी में ऊपर की तरफ। राइट साइड से आप देखेंगे तो इस तरफ है दोनों में वॉल्यूम के बटन्स और पावर के बटन्स। दोस्तों Redmi के 9 Power में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में दिया गया है पावर के बटन के अंदर ही। माइक्रोमैक्स में आपको बैक पैनल पे मिलता है। ऊपर की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। Redmi के 9 Power में आपको I R blaster भी मिल जाता है जिससे आपका एम आई रिमोट काम करता है, तो टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। और इसमें आपको ऊपर की तरफ भी स्पीकर दिया गया है, तो स्पीकर की क्वालिटी इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छी मिल जाती है।
दोस्तों दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको दी गई है ग्यारह हज़ार में चार जी बी रैम, चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज। तो रैम और स्टोरेज को लेकर दोनों ही मोबाइल्स काफ़ी अच्छे हैं और दोनों एक जैसे हैं। दोनों के अंदर आपको एंड्रॉइड का टेन वर्जन मिल जाता है, इस चीज़ में दोनों बढ़िया हैं। और भी ज़्यादा अच्छा है माइक्रोमैक्स, क्योंकि इसके अंदर आपको एंड्रॉइड के और अपडेट्स ज़्यादा जल्दी देखने को मिलेंगे। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो माइक्रोमैक्स के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। रेडमी के नाइन पावर में आपको बैटरी दी गई है छः हज़ार एम एच की। दोनों के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में दोनों बढ़िया हैं और भी ज़्यादा अच्छा आपको मिल जाता है रेडमी के नाइन पावर के अंदर। बैटरी को लेकर ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो Redmi 9 Power के अंदर आपको दिया गया है स्नैपड्रैगन 662 प्रोसेसर। माइक्रोमैक्स के नोट वन में आपको दिया गया है मीडियाटेक का जी एटी फाइव प्रोसेसर। अब दोस्तों देखिए, अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए, तो इन दोनों मोबाइल्स में माइक्रोमैक्स का नोट वन ज़्यादा अच्छा है, प्रोसेसर इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है। अब दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं इन दोनों के अंदर। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़, आपको दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो मैटर सबसे पहले ये करता है कि आपकी जो मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस में ज़्यादा अच्छी है और आपको रेडमी पे ज़्यादा भरोसा है या फिर माइक्रोमैक्स पे। तो दोस्तों देखिए, अगर आपको डिस्प्ले ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स लीजिएगा, इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। इसी के साथ अगर आपको डिज़ाइन अच्छा चाहिए तो डिज़ाइन के अंदर दोनों बढ़िया है अपनी जगह, एक में क्वालिटी अच्छी है तो दूसरे में लुक वाइज डिज़ाइन ज़्यादा शाइनी है, तो आप दोनों में से कोई सा भी ले सकते हैं अपनी ज़रूरत के हिसाब से। लेकिन दोस्तों अगर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप रेडमी का नाइन पावर लीजिएगा, कैमरा इसके अंदर आपको ज़्यादा अच्छा मिल जाता है। इसी के साथ अगर आपको बैटरी ज़्यादा अच्छी चाहिए तो भी आप Redmi 9 Power खरीदिएगा, बैटरी इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया दी गई है। लेकिन दोस्तों अगर आपको अच्छे चाहिए प्रोसेसर, आपको परफॉर्मेंस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स लीजिएगा, परफॉर्मेंस इसके अंदर आपको ज़्यादा बढ़िया मिल जाती है, प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा दिया गया है। आखिर में दोस्तों अगर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बढ़िया चाहिए तो आप माइक्रोमैक्स लीजिएगा, इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस काफ़ी बढ़िया दिया गया है। और अगर आपको बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी चाहिए तो आप Redmi 9 Power खरीदिएगा, Redmi 9 Power की बिल्ड क्वालिटी ज़्यादा अच्छी लग रही है, काफ़ी सॉलिड मोबाइल है ये। तो दोस्तों देखा जाए तो डिज़ाइन के अंदर तो दोनों बढ़िया हैं अपनी जगह, लेकिन डिज़ाइन के अलावा माइक्रोमैक्स में आपको तीन खूबियाँ बहुत अच्छी दी गई हैं। एक तो इसकी डिस्प्ले ज़्यादा बढ़िया है, दूसरा इसके अंदर आपको प्रोसेसर ज़्यादा अच्छा मिल जाता है और तीसरा इसके अंदर आपको यूज़र इंटरफेस ज़्यादा अच्छा दिया गया है। तो अगर आपको ये तीन खूबियाँ अच्छी चाहिए, डिस्प्ले, प्रोसेसर और यूज़र इंटरफेस अच्छा, तो आप माइक्रोमैक्स का नोट वन खरीदिएगा। वहीं दूसरी तरफ रेडमी के नाइन पावर के अंदर आपको तीन खूबियाँ बहुत अच्छी दी गई हैं। एक तो इसके अंदर आपको कैमरा ज़्यादा बढ़िया मिल जाता है, दूसरा इसके अंदर आपको बैटरी अच्छी दी गई है और तीसरा इसकी जो बिल्ड क्वालिटी है वो ज़्यादा बढ़िया है। तो दोस्तों देखा जाए तो दोनों मोबाइल्स अपनी जगह बहुत ज़्यादा बढ़िया हैं। अगर आपको तीन खूबियाँ पसंद आई रेडमी के नाइन पावर की तो आप Redmi 9 Power खरीदिएगा और अगर आपको तीन खूबियाँ माइक्रोमैक्स की अच्छी लगी तो आप ये मोबाइल ले सकते हैं। अब दोस्तों आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा मोबाइल ज़्यादा पसंद आया, आपकी ज़रूरत की चीज़ किसमें ज़्यादा बढ़िया है, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पे। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।